नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक homeopathic medicine nux vomica के बारे में बताऊंगा और कुछ जानकारी दूंगा। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, नक्स वोमिका प्लांट किंगडम की मेडिसिन है। इसको कॉमनली आम भाषा में हम पॉइजन नट भी बोलते हैं और हिंदी में इसको हम कुचला भी बोलते हैं। तो ये मेडिसिन होम्योपैथी में हर मर्ज में काम आती है। अगर आप एक होम्योपैथिक डॉक्टर हैं और आपको नक्स वोमिका के बारे में नहीं पता है तो आपको कुछ भी नहीं पता है दोस्तों। दोस्तों, ये मेडिसिन हर होम्योपैथिक डॉक्टर के पास होती है और हर होम्योपैथिक डॉक्टर हर दिन नक्स वोमिका किसी न किसी पेशेंट को देता है। अगर आप होम्योपैथी सीखना चाहते हैं, होम्योपैथी को जानना चाहते हैं तो नक्स वोमिका को जानना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में सबसे पहले जानेंगे कि नक्स वोमिका हमारे शरीर में असर कहाँ पर करती है और क्या करती है। उसके बाद मैं आपको इसके लक्षण मतलब साइन एंड symptoms बताऊंगा। उसके बाद मैं फटाफट से बताऊंगा कि कौन-कौन सी बीमारी में इसको लेना चाहिए और क्या पोटेंसी में इसको यूज़ करना चाहिए। दोस्तों दोस्तों ये वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो जाए। दोस्तों, नक्स वोमिका हमारे शरीर के सभी के सभी केमिकल्स जो होते हैं, खासकर हार्मोन्स और एंजाइम्स, जो हमारे शरीर में एंजाइम्स होते हैं और हार्मोन्स होते हैं, ऊपर नीचे हो जाते हैं, जिसके कारण बहुत सारी बीमारियां होती हैं हमें, उसको वो नॉर्मलाइज करती है, उसको इक्वलाइज करती है। जितना होना चाहिए हमारे शरीर में हार्मोन का लेवल, उसको हार्मोन का लेवल नॉर्मल लाती है। जितना एंजाइम का लेवल होना चाहिए उसको नॉर्मल लाती है। नक्स वोमिका हमारे पेट में बहुत ही अच्छा असर करती है और इनडाइजेशन मतलब जो आपको अपच होती है, जो गैस की प्रॉब्लम है, जो कब्ज़ की प्रॉब्लम है, इसको पूरी तरीके से ठीक करती है। नक्स वोमिका जैसे हम जीते हैं आजकल, हम लेट सोते हैं, थोड़ा सा अल्कोहल भी ले लेते हैं, सिगरेट भी पी लेते हैं, उसके साथ हम अच्छे से पैदल नहीं चलते, टहलते नहीं हैं, खाना हमारा बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे होता है, बहुत ज़्यादा ऑयली फूड खाते हैं। आज का जीवन शैली ऐसा ही है दोस्तों। दोस्तों, इस जीवन शैली के लिए नक्स वोमिका बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, ये था इसका एक्शन। हालांकि नक्स वोमिका पूरे शरीर में कहीं ना कहीं असर करती है और कुछ ना कुछ करती है, लेकिन मैंने मेन जो एक्शन होता है नक्स वोमिका वो आपको बता दिया। अब चलते हैं साइन एंड symptoms की तरफ, लक्षण की तरफ कि नक्स वोमिका का पेशेंट कैसा दिखता है, कैसा होता है, उसको क्या लक्षण होते हैं, तब आपको नक्स वोमिका लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आप नक्स वोमिका हैं तो आप पतले दुबले होंगे, एक्टिव होंगे, साथ ही साथ आप ज्वेलस होंगे, लोगों से जलेंगे, उसके साथ साथ आपके अंदर इरिटेबिलिटी होगी, मतलब आप बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन आपके अंदर होगा। साथ ही साथ आप मेंटली ठीक होंगे, मतलब मानसिक तौर पे आपकी मेमोरी लेवल अच्छी होगी, आप अच्छे से पढ़ सकेंगे, आप मेंटल वर्क अच्छे से कर सकेंगे दोस्तों। लेकिन जब मानसिक तनाव आपके ऊपर आएगा, मान लीजिए अगर आप ऑफिस में हैं और ऑफिस में बहुत ज़्यादा काम आ गया है, तो आप फिर अल्कोहल रात में थोड़ा सा पीना पसंद करते हैं, उसके बाद थोड़ा सा खाना भी पसंद करते हैं, उसके बाद सिगरेट वगैरह जब आप पढ़ते रहते हैं तो सिगरेट वगैरह भी पीना पसंद करते हैं, और साथ में आपको पढ़ाई के कारण या मानसिक तनाव के कारण नींद नहीं आती है। तो अगर आपको ये सब लक्षण दिखते हैं तो आप नक्स वोमिका हैं दोस्तों। दोस्तों अब आप जो अच्छे से खा नहीं रहे हैं, टाइम से खाना नहीं खा रहे हैं, साथ ही थोड़ा सा अल्कोहल भी ले लेते हैं, साथ ही आपको अच्छे से नींद नहीं आ रही है, आप स्ट्रेस में भी हैं, मेंटल स्ट्रेस में भी हैं, इसके कारण आपका डाइजेशन जो है वो बहुत ही कमज़ोर हो जाएगा, आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम हो जाएगी, आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो जाएगी, आपको कॉन्स्टिपेशन मतलब कब्ज़ की प्रॉब्लम हो जाएगी और ये प्रॉब्लम धीरे-धीरे चालू हो जाएगी। दोस्तों डाइजेशन और मेंटल लेवल के कारण आप झगड़ालू प्रवृत्ति के हो जाएंगे, मतलब जब भी आप किसी से कोई बात करेंगे, थोड़ा सा भी टेंशन होगी तो आप उससे झगड़ लेंगे। दोस्तों ये था इसका constitution नक्स वोमिका का कि नक्स वोमिका का पेशेंट आपको कैसा दिखेगा, कैसी उसकी सोच होगी, झगड़ालू प्रवृत्ति का होगा। अब चलते हैं फिजिकल मेकअप की तरफ कि क्या-क्या लक्षण उसके अंदर आपको दिखेंगे अगर कोई बीमारी है तो। सबसे पहले चलते हैं उसके मानसिक लक्षण की तरफ कि नक्स वोमिका का पेशेंट मानसिक तौर पे कैसा होगा। तो आपको पता है कि बहुत ज़्यादा इरिटेबल होगा और आपकी आवाज़ अगर आप उससे बात करेंगे तो उसको आवाज़ भी पसंद नहीं आएगी, साथ ही अगर बहुत ज़्यादा लाइट है चारों तरफ तो वो भी पसंद नहीं आएगी, साथ ही लाइट से, आवाज़ से और ज़्यादा स्मेल, बहुत तेज़ स्मेल आ जाती है अगर आपको बहुत ज़्यादा सुगंध भी उसको पसंद नहीं आएगी। तो इस मानसिक लक्षण के कारण उसके अंदर सुसाइडल टेंडेंसी भी रहती है, मतलब सुसाइड भी कर सकता है, ऐसा लगेगा कि मैं सुसाइड कर लूँ, लेकिन उसको ऐसा भी लगेगा कि यार सुसाइड करने से मुझे मर जाऊँगा, और उसको डेथ से, अपनी मौत से बहुत ज़्यादा उसको भय रहता है, डर रहता है, लेकिन सुसाइडल टेंडेंसी रहती है। साथ ही साथ दोस्तों उसको हर चीज़ की लत लगी रहेगी, जैसे मैंने आपको बताया कि अल्कोहल, टबैको और सभी तरह के ड्रग्स, सभी तरह की गलत लत और सभी तरह की जो गलत चीज़ें होती हैं वो उसको करने में बहुत ही मज़ा आता है दोस्तों। दोस्तों अब मानसिक लक्षण से चलते हैं सर की तरफ कि सर के क्या लक्षण होंगे। तो सबसे पहले आपको, अगर आप नक्स वोमिका हैं तो आपको चक्कर आ सकता है और चक्कर आएगा तो आप बेहोश हो जाएंगे, आपको होश नहीं रहेगा। दोस्तों ये चक्कर जो मैंने आपको पहले बताया है कि आप ज़्यादा आप अल्कोहल पीते हैं या ज़्यादा आपकी सेडेंट्री लाइफ है, इसके कारण आएगा। सर में आगे साइड यहाँ पर आपको बहुत तेज़ फ्रंटल हेडेक हो सकता है और सर का दर्द जो आप जैसे बाहर जाते हैं धूप में और ऊपर से सनलाइट पड़ती है तो सर का दर्द बढ़ जाता है दोस्तों। तो ये सर का दर्द आपको अल्कोहल पीने के बाद भी हो सकता है, जिसको हम हैंगओवर हेडेक बोलते हैं। तो हेड से चलते हैं आंखों की तरफ। तो आप जब अल्कोहल खूब ज़्यादा पी लेते हैं रात में और सुबह-सुबह उठते हैं, जैसे ही आप बाहर निकलते हैं अंधेरे से तो आपको रोशनी पसंद नहीं होती है, आपको फोटोफोबिया की प्रॉब्लम होती है दोस्तों। तो दोस्तों नक्स वोमिका में फोटोफोबिया की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है।
रोशनी से उसकी आँखें दुखती हैं, बहुत दर्द होता है आँखों में। अगर आपकी आँखों में रोशनी पड़ती है तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है नक्स वोमिका में दोस्तों। दोस्तों आँखों से चलते हैं अब कान की तरफ। अगर बहुत तेज़ी से लाउड स्पीकर चल रहा हो, आप पार्टी में गए हो, बहुत तेज़ी से आवाज़ आपके कानों में जा रही हो, जब आप घर में आते हैं तो कान दर्द करते हैं, तो बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है नक्स वोमिका दोस्तों। अब कानों से चलते हैं नाक की तरफ। तो आपको अगर ठंडी लग जाती है, इस समय ठंडी चल रही है और ठंडी में जब आप बाहर जाते हैं तो सूखी ठंडी हवा जो होती है वो अगर आपके नाक में, आपके शरीर में लगती है, जिसके कारण आपकी नाक जो है वो कोराइजा हो जाता है, आपको सर्दी हो जाती है, आपकी नाक जो है वो बच जाती है, तो नक्स वोमिका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। तो नाक से चलते हैं अब मुंह की तरफ। तो आपको अगर बार-बार छाले आते हैं, आपका पेट खराब रहता है और उसके कारण आपको बार-बार छाले होते हैं, तो नक्स वोमिका बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है और आपको लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपके मुंह से बदबू आती है तो नक्स वोमिका बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आप अल्कोहल लेते हैं, बहुत ज़्यादा नॉन वेजिटेरियन खाते हैं और उसके कारण मुंह से आपके बदबू आती है या इंडाइजेशन के कारण मुंह से बदबू आती है, तो नक्स वोमिका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। दोस्तों नक्स वोमिका पायरिया के केस में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपके दांतों में के नीचे मसूढ़ों में सूजन होती है तो नक्स वोमिका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन होती है। अगर आपके दांतों से या मसूढ़ों से खून निकलता है तो नक्स वोमिका बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। दोस्तों अब मुंह से चलते हैं गले की तरफ, थ्रॉट की तरफ। तो आपको ऐसा लगे कि गला जो है वो बहुत ज़्यादा छिल गया है, बहुत ज़्यादा अंदर सूखा और रूखापन महसूस हो और आपको जो थूक लीलने में ऐसा लगे थोड़ा सा बल लगाना पड़ रहा है, तो नक्स वोमिका बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। अब चलते हैं हम पेट की तरफ कि पेट में क्या लक्षण होंगे नक्स वोमिका के। दोस्तों सुबह सुबह अगर आपको उल्टी जैसी लगती है, खाना खाने के बाद या खाना खाने के पहले या खाने के सुगंध से अगर आपको उल्टी जैसी लगती है तो नक्स वोमिका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तो अगर आपके पेट में खाना खाने के बाद दर्द होता है तो बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है नक्स वोमिका। साथ ही साथ अगर आपका पेट फूलता है और पेट फूल के बिल्कुल गुब्बारा हो जाता है तो नक्स वोमिका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन। पेट जो फूल जाता है उसको आप ऐसे छुएंगे तो आपको लगेगा कि ना छुएं, अगर कोई डॉक्टर उसको पेट को छूता है तो पेशेंट जो है वो तुरंत थोड़ा पीछे हट जाता है। बहुत ज़्यादा उसका पेट जो है छूते से ही सेंसिटिविटी पेट में बहुत ज़्यादा है। अगर आप बहुत ज़्यादा फैटी खाना खा लिए हैं, उसके बाद आपको अपच हो गई है, आपका खाना जो है वो पचा नहीं है, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, कब्जियत आपको होती है, सुबह सुबह जब आप जाते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि अभी एक बार और करना चाहिए, अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम है तो नक्स वोमिका बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों अगर आपके पेट की मसल जो है वो कमज़ोर हो गई है और उसकी मसल कमज़ोर होने के कारण आपको हर्निया की प्रॉब्लम है, जो रिंग होता है वो कमज़ोर हो गया है और आपको हर्निया की प्रॉब्लम है, चाहे वो अम्बिलिकल हर्निया हो चाहे वो इंग्वाइनल हर्निया हो, नक्स वोमिका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन। दोस्तों पेट से चलते हैं अब गुदा द्वार की तरफ, रेक्टम की तरफ। तो दोस्तों जब आप मोशन करने जाते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि कुछ बचा हुआ है अभी भी हमारे पेट में, बार बार जाने का मन करे दोस्तों, लेकिन थोड़ा थोड़ा हो और बीच में एक दो दिन बाद ऐसा लगे कि आज तो बिल्कुल जाने का मन ही नहीं है, तो नक्स वोमिका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तो नक्स वोमिका पाइल्स के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको कब्जियत होती है, साथ ही आपको रेक्टम में जलन होती है, चुभन होती है और खुजली होती है और साथ में पाइल्स है और पाइल्स के साथ आपको ब्लड भी निकलता है, तो नक्स वोमिका आपको लेना चाहिए दोस्तों। तो अब चलते हैं आदमियों की तरफ कि आदमियों को होने वाली प्रॉब्लम, जो प्री मैच्योर एजुकेशन की प्रॉब्लम होती है, जो इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम होती है, अगर आप सेडेंटरी लाइफ जीते हैं, आप ज़्यादा अल्कोहल पीते हैं, आप ज़्यादा तम्बाकू खाते हैं, ज़्यादा आपको नींद नहीं आती, इंसोमनिया की प्रॉब्लम है, उसके कारण आपको प्री मैच्योर एजुकेशन या इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम है, तो आपको नक्स वोमिका लेना चाहिए। Nux vomica खांसी के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, खासकर अगर आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, आपको गैस बनती है, उसके साथ साथ आपको खांसी है और साथ ही साथ आपको अस्थमा की भी प्रॉब्लम है, आपका पेट फूलता है अस्थमा में, तो बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों नक्स वोमिका। अगर आपके पीठ में दर्द रहता है, आपके पैरों में दर्द रहता है, आपके घुटनों में दर्द रहता है और उसके साथ आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, आप बहुत ज़्यादा अल्कोहल लेते हैं जिसके कारण आपका कैल्शियम लेवल कम हो गया है, तो नक्स वोमिका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन। अगर आपको रात को नींद नहीं आती है, खासकर आप जब सोते हैं उसके बाद तीन बजे रात को जग जाते हैं, उसके बाद रात भर जागे रहते हैं जब तक सुबह नहीं हो जाती और फिर उसके बाद आपको सुबह लगभग आठ नौ बजे नींद आती है, तो नक्स वोमिका बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन। अगर आपके स्किन में बहुत ज़्यादा जलन होती है, स्पेशली आपके चेहरे में बहुत ज़्यादा जलन महसूस होती है और ऐसा लगता है कि पूरा चेहरा जल रहा है, खासकर फीमेल्स में, तो नक्स वोमिका बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है और ये केस मीनोपॉज में होता है दोस्तों। दोस्तों अगर आपको अर्टिकेरिया की प्रॉब्लम है, खासकर आप कुछ खा लिए हैं जिसके कारण आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा आपको खुजली हो रही है और चकत्ते निकल आए हैं, तो ये थे मेन लक्षण नक्स वोमिका के। दोस्तों मैं एक चीज़ आपसे बोलना चाहता हूँ कि कभी आपको अगर समझ में नहीं आता कि कौन सी मेडिसिन मैं इसको दूँ या कौन सी मेडिसिन मैं खुद खाऊँ, तो आप उस कंडीशन में नक्स वोमिका ज़रूर लेके देखिए, नक्स वोमिका आपको ज़रूर फ़ायदा करेगी। तो कभी भी अगर आपको ऐसा लगे कि सर दर्द हो रहा है, मैंने बेलाडोना खा ली, मैंने एकोनाइट ले ली, मैंने आइरिस ले ली, मैंने ये ले ली, मैंने वो ले ली, कुछ भी आराम नहीं हुआ है, इस कंडीशन में आप नक्स वोमिका ज़रूर लें, आपको आराम होना चालू हो जाएगा दोस्तों। अब चलते हैं कि आपको कौन-कौन सी बीमारी में नक्स वोमिका लेना चाहिए। तो मैंने हालांकि आपको सभी की सभी बीमारियां तो बता दी हैं, आपको इंडाइजेशन में, आपको गैस की प्रॉब्लम में, आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम में, आपको पेट संबंधित कोई भी प्रॉब्लम में जो symptoms मैंने आपको पहले बताए हैं, अगर वो लक्षण आपको मिलते हैं तो आप नक्स वोमिका लीजिए और इस कंडीशन में Nux vomica thirty C H potency में लीजिए। मैं यहाँ पर पिक्चर लगा देता हूँ तो आप अच्छे से देख लीजिएगा। Nux vomica thirty C H में दो बूंद सुबह और दो बूंद शाम को लेंगे। अगर आपका व्यक्तित्व अगर नक्स वोमिका से मिलता है, आपका constitution nux vomica से मिलता है, जो मैंने आपको इस वीडियो में सबसे पहले लक्षण बताए हैं वो आपको मिलते हैं। और साथ ही साथ आपको हेड से कोई रिलेटेड प्रॉब्लम है या आंखों से रिलेटेड प्रॉब्लम है जो मैंने बताया, या आपको कानों से रिलेटेड प्रॉब्लम है, या आपके कमर में दर्द रहता है एसिडिटी के कारण या गैस के कारण, या आपको प्री मैच्योर एजुकेशन की प्रॉब्लम है, आपको कफ की प्रॉब्लम है दोस्तों गैस के कारण, या आपको कोराइजा है मतलब सर्दी हो रही है, तो आप Nux vomica thirty C H में यूज़ करिए। Nux vomica thirty C H दो बूंद सुबह दो बूंद शाम को, आपकी प्रॉब्लम लगभग छः से सात दिन के अंदर पूरी की पूरी ठीक हो जाएगी दोस्तों। नक्स वोमिका बच्चों के लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर बच्चों को इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, उनको सही तरीके से पचता नहीं है, उनको गैस की प्रॉब्लम है, उनको कब्जियत की प्रॉब्लम है, तो नक्स वोमिका दे सकते हैं बच्चों को भी। और नक्स वोमिका बच्चों को सिक्स सी एच पोटेंसी में देना है। मैं यहाँ पर पिक्चर लगा देता हूँ, आप अच्छे से देख लीजिए। Nux vomica six C H और उसको एक बूंद सुबह एक बूंद शाम को दीजिए। तो अगर कभी आप बहुत ज़्यादा एलोपैथिक मेडिसिन खा लेते हैं और एलोपैथिक मेडिसिन का रिएक्शन हो जाता है तो Nux vomica 200 दो बूंद सुबह दो बूंद शाम को ले लीजिएगा, इससे एलोपैथी का रिएक्शन पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। तो ये थी नक्स वोमिका। आशा करता हूँ कि आपको ये नक्स वोमिका समझ में आ गई हो और अच्छे से आपको याद हो गई हो। अगर आपको ऐसे लक्षण मिलते हैं या ऐसी कंडीशन मिलती है तो आप नक्स वोमिका यूज़ कर सकते हैं खुद भी और दूसरों को भी दे सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक की बटन दी गई है तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलेगा। और यहाँ पर एक रेड कलर की सब्सक्राइब की बटन दी गई है तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ। तो अगर आपको ये वीडियोस देखने हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपको किसी तरह की बीमारी है तो मेरे चैनल में जाके बीमारी के बारे में भी जान सकते हैं और उसकी homeopathic medicine के बारे में भी जान सकते हैं। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई है तो अपने फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट में ज़रूर इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों नीचे एक मैसेज सेक्शन है तो वहाँ मैसेज ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, thank you so much, bye.